जैस्री राम प्रेमि भक्तों, प्यारे भक्तों, नाम जब करने वालों पर भगवान की किस तरह की किर्पा होती है? बंधों सभी जानते हैं, जो भगवान का भजन करते हैं, कीरतन करते हैं, नाम जब करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, उन पर भगवान की जरूर किरपा होती है लेकिन जो संफूर्था के साथ नाम जब करते हैं, प्राण जब करते हैं, और उसमें वह पूरी तरह से तल्लीन हो जाते हैं यानि के उनको बिना नाम जब के रहाई ही नहीं जाता है, तो भगवान उन पर विशेश करपा करते हैं, ऐसी करपा करते हैं, कि बहुत सारी बातें तो बताई भी नहीं जा सकती हैं बंधों जो भगवान का नाम जब के रहनी पाती हैं, ऐसे ही नाम जापक, अगर बिना नाम जब के नहीं रह पाता है, तो भगवान उस पर ऐसी करपा करते हैं, तो थोड़ा सा हम बता पाएंगे बाकी तो आपको अपने आप ही अनुभव होने लगता है, दिखिए जो भगवान का निरंतर नाम जब करते हैं, इस तरह से नाम जब करते हैं, कि उठते, बैशते, सूते, जागते, खाते, पीते, किसी भी पस्तिती में वह नाम को छोड़ते नहीं, नाम के साथ जुड़े ही रहते हैं, सबसे पहले तो उनके अंदर हर समय मन के अंदर प्रफुलता बनी रहती है, जो आदमी असांत रहते हों, अगर वो लगातार और नाम जब करें, तो उनके अंदर सांती अपने आप आने लगती है, लानी नहीं पढ़ती है, इसके आगे उनके घर में अगर गर भी भी होती है तो अमीर ही अपने आप आने लगती है यह भगवान की कृपा होती है क्योंकि भगवान के साथ जुड़ जाते हैं भगवान उनके वारे नियारे कर देते हैं और उससे आगे अगर किसी धर में ग्रह कलेश रहता हो और वह नाम जब ना शुरू कर दे तो ग्रह कलेश समाप्त होने शुरू हो जाते हैं और लगातार नाम जब करते हैं तो घर में कलेश होता ही नहीं और इससे आगे जो भगवान के साथ जुड़े रहते हैं नाम जब लगातार करते हैं भगवान उन पर इतनी कृप्पा करते हैं कि उनके कारिया अपने आप ही बनने सुरू हो जाते हैं उनको बनाने कि आवसेकता नहीं है क्योंकि जो भगवान के साथ जुड़ जाते हैं फिर उनका हर कारी है भगवान स्वेम करते हैं किस रूप में करते हैं वो बताते नहीं है भगवान छुपाते हैं किरपा करते नहीं बताते बन जाते अंजान भक्त के बस में है भगवान बक्तों ये बिल्कुल 100% सही है कि वास्तम में भगवान एदस रूप में रहते हैं लेकिन भक्तों के लिए वह सब कुछ होते है भक्त के मिनावद है नहीं सकते है भक्त की तो चणदूली तक लेना चाहते हैं लेकिन हम समझते नहीं हमने उस सक्ति को उस परमात्मा को उस नामजब को कुछ समझाई नहीं हम बड़े हलके में लेते हैं उसके बगर न कुछ था न है न होगा और वे हर जगे मौजूद है कोई जगे खाली नहीं उसके लेकिन उसको हर जगे तो तब देखा जा सकता जब हम अपने अंदर उसको देख ले उसको जान ले उसका अनुभव कर ले तो प्रेमी भक्तों आप इस तरह से नाम जब करें और लगातार करें तो वास्तम में भगवान अपनी कृपा बरसाते हैं और इस तरह से हमारे सारे कारिये पूरी करते हैं जिसका हमें पता भी नहीं चलता है तो आसा करते हैं आप भी इसी तरह से निरन तरता से एकागरता से विश्वास के साथ सद्धा भाव के साथ नामजब करें और अपने जीवन का जो लक्ष है उसे भी प्राप्त करें और इस लोक में भी आनंदत रहें और परलोक में भी आनंद रहें अब हम अपनी बार्णी को बराम देते हैं जै स्री राण